नमस्कार साथियों, UPSC current affairs programme में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है और इस वक्त की अपडेट में हम जानेंगे क्या है Eris Variant of Interest. साथियों, हाल ही में WHO ने कोविड के नए स्ट्रेन Eris को Variant of Interest के रूप में वर्गीकृत किया है। WHO के अनुसार कोविड का नया स्ट्रेन Eris या EG.5 सार्वजनिक स्वास्थ्य जोखिम के हिसाब से इतना खतरनाक नहीं है। इसे WHO ने वैश्विक स्तर पर कम आंका है। गौरतलब है कि SARS-CoV-2 का EG.5 या Eris वेरिएंट पहली बार इस साल 17 फरवरी को रिपोर्ट किया गया था। WHO ने 19 जुलाई को इसे निगरानी के तहत एक नए संस्करण के रूप में नामित किया था। दोस्तों, कोविड के इस वेरिएंट को मोटे तौर पर तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। पहला Variant of Interest, दूसरा वेरिएंट ऑफ वरी, तीसरा हाईली एफिशिएंट वेरिएंट। साथियों, US National Institute of Health के अनुसार EG.5 Omicron sub variant XBB.1.9.2 का वंशज है। यह स्पाइक प्रोटीन में एक अतिरिक्त उत्परिवर्तन या म्यूटेशन करता है, जिसका उपयोग SARS-CoV-2 virus द्वारा मानव कोशिकाओं में प्रवेश करने और संक्रमित करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार दुनिया भर के 51 देशों में EG.5 के लगभग 7000 से ज्यादा केस दर्ज किए गए हैं। EG.5 अनुक्रमों का सबसे बड़ा हिस्सा चीन से है, जो कुल दर्ज केस का 30.6% है। आपको बता दें कि भारत में इस म्यूटेटेड वेरिएंट का अब तक केवल एक मामला सामने आया है। दोस्तों, covid19 कोरोना या SARS-CoV-2 virus के कारण होने वाला एक संक्रामक रोग है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.